जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। भाई Mahendra Singh Dhoni को जादूगर फील्ड के ऊपर यूं ही नहीं कहा जाता। मतलब उन्होंने साफ तौर पर एक बार फिर से बता दिया है कि भाई वो किसी भी खिलाड़ी के करियर को बना सकते हैं, क्योंकि उनको पता है कि किस खिलाड़ी से किस प्रकार से व्यवहार करना है। आप ज़रा खुद ही सोचिए कि 15 करोड़ से भी ज़्यादा में बिके बेन स्टोक्स चेन्नई की टीम के लिए पानी पिलाने का काम कर रहे हैं और वहीं 50 लाख रुपए में बिके ajinkya rahane ताबड़तोड़ रन बनाए जा रहे हैं। 180 से भी ज़्यादा स्ट्राइक रेट से खेल रहा बंदा, और ये वही है जिसको एक समय पर टेस्ट स्पेशलिस्ट कहकर लिमिटेड ओवर क्रिकेट से तो बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था कि भाई साहब आपके बस का नहीं लिमिटेड ओवर क्रिकेट। लेकिन 2023 के इस आईपीएल में जिस तरीके से ajinkya rahane बल्लेबाजी कर रहे हैं वो साफ तौर पर ये बताने के लिए काफ़ी है कि भैया अभी उनमें काफ़ी क्रिकेट बाकी है। Mahendra Singh Dhoni ने इस मैच के बाद में रिटायरमेंट की तरफ भी एक बड़ा हिंट दिया है। इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे हम लोग इस वीडियो में। लेकिन यहाँ पर मेन बात होगी ajinkya rahane की कि आखिर कैसे ajinkya rahane के तूफान के आगे कोलकाता अपने ही घर में फेमस ईडन गार्डन ग्राउंड के अंदर कहाँ बह गया किसी को पता ही नहीं चला। IPL 2023 में चेन्नई सुपर किंग्स का दमदार प्रदर्शन जारी है। कोलकाता नाइट राइडर्स को ईडन गार्डन्स पर उनचास रनों से हराकर चेन्नई की टीम पॉइंट्स टेबल में अब टॉप पर पहुंच गई, जिसको देखकर वाकई में अच्छा भी लग रहा है। खैर, ajinkya rahane और shivam dube के अर्धशतक और दोनों के बीच तेज तर्रार अर्धशतकीय साझेदारी से चेन्नई ने 4 विकेट पर 235 रनों का एक विशाल स्कोर खड़ा किया था। जवाब में KKR ने लगातार विकेट खोए। मध्यम क्रम में उतरे jason roy ने जरूर 26 बॉलों पर 61 रन बनाए, लेकिन ये टीम को जीत दिलाने के लिए काफ़ी नहीं था। वहीं Andre Russell, जिनको कि काफ़ी दमदार क्रिकेटर माना जाता है, वो एक बार फिर से बुरी तरह फेल हो गए। मतलब ऐसा लगता है कि मौके पर चलना बंदे को आता ही नहीं है। KKR को शायद अब उनको ढोना बंद कर देना चाहिए। खैर, 20 ओवर में टीम 8 विकेट पर 186 रन ही बना पाई। ये KKR की लगातार चौथी हार है, लेकिन इस सीजन में सबसे अलग अंदाज देखने को मिल रहा है ajinkya rahane का। 29 बॉलों में 5 छक्कों और 6 चौकों की मदद से नाबाद 71 रन की पारी खेलने के अलावा shivam dube के साथ, जिसने कि 21 बॉल में 50 रन ठोक मारे, 5 छक्के उसने भी लगा, उसके छक्के देख के तो वाकई में युवराज सिंह की याद आ गई। खैर, इन दोनों ने तीसरे विकेट के लिए सिर्फ 32 बॉलों में 85 रनों की साझेदारी करी। सिर्फ 32 बॉलों, मतलब 5 ओवर 2 बॉल में दोनों ने 85 रन ठोक मारे। इससे टीम ईडन गार्डन्स पर टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर खड़ा करने में सफल रही। इन दोनों की पारियों की बदौलत टीम ने अंतिम 8 ओवर में 126 रन जुटाए। इन दोनों के अलावा सलामी बल्लेबाज devon conway ने भी 56 रन बनाए थे। वहीं कोलकाता के कप्तान नीतीश राणा ने टॉस जीतकर सबसे पहले सुपर किंग्स को बल्लेबाजी का न्योता दिया, जिसके बाद कॉनवे और गायकवाड़ ने, अ, 7 ओवरों में 73 रन जोड़कर एक बार फिर टीम को तेज शुरुआत दिलाई। गायकवाड़ ने सुनील नारायण का स्वागत लगातार गेंदों पर चौके और छक्के के साथ किया, लेकिन, अ, सुयश शर्मा की गेंद पर, जो कि एक बेहतरीन बॉल थी, ये लिटरली बोलना पड़ेगा, एक नंबर गूगली डाली थी बंदे ने, उसकी बॉल पर बोल्ड हो गए।
यहाँ पर आउट होने के पहले Ruturaj गायकवाड़ ने 20 बॉलों का सामना करते हुए दो चौकों और तीन छक्कों की मदद से अच्छे खासे रन बनाए। वहीं कॉनवे ने नारायण पर छक्के और सुयश पर एक चौके के साथ में चौंतीस बॉलों में लगातार चौथा अर्धशतक पूरा किया। अब देखिए, यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं भैया सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिवली ajinkya rahane के बारे में। तो ajinkya rahane पर जब IPL 2023 ऑक्शन में बोली लगनी शुरू हुई थी तो किसी ने उन पर दांव नहीं लगाया था। इस तरह चेन्नई सुपर किंग्स ने अज्जू को बेस प्राइस पर 50 लाख रुपए में टीम से जोड़ा था। राजस्थान रॉयल्स की लंबे समय तक कप्तानी करने वाले Rahane को लेकर इस फैसले के लिए चेन्नई के फैंस थोड़ा निराश भी दिखे थे, लेकिन अब हर कोई हैरान होगा ही। उस समय हैरान इसलिए था कि जो खिलाड़ी टीम इंडिया से बाहर है, डोमेस्टिक लेवल पर भी कुछ अच्छा कर नहीं रहा है, फिर आखिर चेन्नई ने उस पर क्यों दांव खेला। लेकिन अब जबकि Rahane बल्ले से रन बरसा रहे हैं तो हर कोई इसकी तरफ देखकर हैरान है और तारीफ भी कर रहा है। एक नज़र में देखा जाए तो चेन्नई के लिए ये इतना आसान फैसला था भी नहीं। हालांकि Dhoni अपने अनप्रिडिक्टेबल डिसीजंस के लिए ही जाने जाते हैं। जब भी वो प्लान करते हैं तो कोई ना कोई ज़रूर अपना उसके पीछे एक एजेंडा होता है। वहीं एक और Rahane टीम से बाहर हो चुके थे तो दूसरी ओर आईपीएल में भी गुजरे ज़माने के तौर पर वो देखे जाने लगे थे। करियर खत्म होने की कगार पर था, शायद ही कोई प्रोफेशनल दांव उनके ऊपर लगा था। लेकिन जब चेन्नई ने भरोसा जताया तो ajinkya rahane को नई लाइफलाइन मिल गई। मुंबई इंडियंस के खिलाफ वानखेड़े स्टेडियम में धांसू हाफ सेंचुरी लगाने के बाद तो उनकी बैटिंग में 18 साल वाला युवापन आ गया। ajinkya rahane ने IPL 2020 में 9 मैचों में 113, 2021 में 2 मैचों में 8, 2022 में 7 मैचों में 133 रन बनाए थे। भारत के लिए वो सिर्फ टेस्ट मैच खेल रहे थे। उन्हें पिछले साल की शुरुआत में टेस्ट टीम से ड्रॉप भी कर दिया गया था। घरेलू मैचों में भी उनके प्रदर्शन में निरंतरता की कमी थी। एक समय आईपीएल में कप्तानी कर चुके Rahane का IPL 2023 की नीलामी में बेस प्राइस 50 लाख का था। चेन्नई सुपर किंग्स ने उसी प्राइस पर नीलामी में उनको अपने साथ जोड़ लिया। अब Rahane जो कर रहे हैं उसकी उम्मीद शायद उन्हें भी नहीं रही होगी। इंटरनेशनल क्रिकेट में चंद ही बल्लेबाज हैं जो 360 डिग्री के शॉट खेल पाते हैं। एबी डिविलियर्स के संन्यास के बाद जॉस बटलर, सूर्यकुमार यादव और ग्लेन मैक्सवेल को ऐसा करते फैंस देखते ही रहते हैं। लेकिन KKR के खिलाफ मुकाबले में CSK के लिए ajinkya rahane ने एक के बाद एक कई ऐसे शॉट खेले जिसकी उम्मीद टेस्ट के इस बल्लेबाज से किसी को भी नहीं थी। उमेश यादव की बॉल को ऑफ स्टंप के बाहर जाकर विकेटकीपर के ऊपर से छक्के के लिए भेजना तो सबसे ज़्यादा अतरंगी शॉट था। ठीक ऐसे ही कुलवंत खेजरोलिया के खिलाफ उन्होंने खड़े खड़े बल्ले का मुंह खोला और गेंद शॉर्ट थर्ड मैन के ऊपर से एक टप्पे में बाउंड्री लाइन के बाहर चली गई। इस मुकाबले में उन्होंने 29 बॉलों में इकहत्तर रन की नाबाद पारी खेली। छह चौके और पांच छक्कों की मदद से उन्होंने काफ़ी तेज़ पारी खेली। आईपीएल करियर में ये सिर्फ उनका दूसरा ही मौका है जब उन्होंने 200 से भी ज़्यादा स्ट्राइक रेट से रन बनाए। दोनों इसी सीजन में हुआ। IPL 2023 में ajinkya rahane को शुरुआती मैचों में खेलने का मौका नहीं मिला था। मोइन अली के बीमार होने की वजह से उन्हें मुंबई इंडियंस के खिलाफ पहला मैच खेलने को मिला।
उसमें उन्होंने 19 बॉलों पर 50 लगाई थी। इस सीजन में अभी तक Rahane बावन के एवरेज और एक सौ निन्यानवे के स्ट्राइक रेट से 209 रन बना चुके हैं। वो इस सीजन में सबसे बेहतरीन स्ट्राइक रेट के मामले में टॉप पर भी हैं। अब बात करते हैं Dhoni के रिटायरमेंट की तरफ के इशारे की। दरअसल ईडन गार्डन की भीड़ का उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि ये सब के सब मुझे फेयरवेल देने आए। ये शब्द महेंद्र सिंह Dhoni ने कहे, जो उन्होंने आईपीएल के सोलहवें सीजन में बीती रात कोलकाता के खिलाफ जीत के बाद कहे। मुकाबला खत्म होने के बाद मैदान पर पहुंचे फैंस अवार्ड सेरेमनी में Dhoni की आवाज़ सुनने के लिए देर तक डटे रहे। माही ने फैंस को शुक्रिया अदा किया और इशारों ही इशारों में बता दिया कि अब बतौर खिलाड़ी वो इस मैदान पर शायद अगला मैच नहीं खेलें, यानी उनका आईपीएल संन्यास इस सीजन के बाद बहुत हद तक पॉसिबल है। Dhoni ने मैच के बाद कहा कि हाँ, तेज गेंदबाज और स्पिनर अपना अच्छा काम अच्छी तरह कर रहे हैं। हमने हमेशा विरोधी टीम के ऊपर दबाव बनाए रखा और अगर आप उनके बल्लेबाजी क्रम को देखें तो उनके पास निचले क्रम में बड़े हिटर्स हैं और हम उनका सम्मान भी करते हैं। बेन स्टोक्स और दीपक चहर जैसे महत्वपूर्ण खिलाड़ियों के इंजर्ड होने पर वो कहते हैं कि मैं इसे सरल रखता हूं, मतलब ज़्यादा इसको लेकर कॉम्प्लिकेशन नहीं करता। जो चोटिल है वो कुछ नहीं कर सकता। मैं देखता हूं कि कौन सबसे बेहतर तरीके से तैयार दिखता है और मैं देखता हूं कि कौन मौका पा सकता है और मैं उसको ही ज़्यादा प्रेरित भी करता हूं। मुझे आशा है कि ये सब जारी रहेगा। वहीं नाइट राइडर्स के कप्तान नीतीश राणा ने स्वीकार किया कि अच्छी शुरुआत नहीं मिलने के कारण इतने बड़े लक्ष्य को हासिल करना आसान नहीं रहता। राणा ने कहा कि हमारी शुरुआत अच्छी नहीं रही, हमने पावर प्ले में काफ़ी कम रन बनाए और पावर प्ले में इतने कम रन बनाने के बाद इतने बड़े लक्ष्य को हासिल करना आसान नहीं होता। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि Ajinkya Rahane ने एक शानदार पारी खेली। राणा ने कहा कि उनकी टीम अपनी गलतियों से सबक नहीं ले रही है और लगातार गलतियां दोहरा रही है। उन्होंने कहा कि हमारी टीम अपनी गलतियों से सीख नहीं रही। हम इतने बड़े टूर्नामेंट में इतनी बड़ी टीमों के खिलाफ लगातार गलतियों को दोहरा रहे हैं, जो कि एक परेशानी का सबब है। इस टूर्नामेंट में अपने प्रदर्शन में सुधार नहीं कर रहे हैं, ये भी देखने वाली बात है। और सबसे बड़े उन्होंने कहा कि ये पचा पाना मुश्किल है कि इस पिच पर इन लोगों ने आकर 235 रन ठोक दिए। तो भाई आप लोगों का क्या कहना है ajinkya Rahane की पारी के बारे में और महेंद्र सिंह Dhoni की चालाकी के बारे में, comment करके जरूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।